दोस्तों आज के इस क्लास में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के इस प्यारा से क्लास में हम बात करेंगे हिंदी व्याकरण का एक बहुत ही बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक जिसका नाम है लिंग यानी जेंडर। ये टॉपिक ना बहुत ज्यादा खास है, बहुत ज्यादा एक तो बोलचाल में भी उपयोग होता है और खास करके हिंदी व्याकरण के अगर कोई भी एग्जाम में आपका पूछा जाता है तो उसमें भी बहुत ज्यादा इसका क्वेश्चंस मिलता है, ठीक है। तो इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट तो है ही, साथ ही साथ आपको डे टू डे लाइफ में भी इस ये बहुत मदद करेगी ये क्लासेस, ठीक है। तो आप अच्छे से देखिएगा, प्यार से समझिएगा इसको और उम्मीद करते हैं आपको जैसे हम समझाना चाह रहे होंगे उसी प्रकार से आप इसको समझेंगे, ठीक है। तो अच्छे से मन शांत करके प्यार से इसको अच्छे तरीके से देखिए और अगर वीडियो पसंद आएगी तो इसको लाइक कर लीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। डेली आपको इस समय पे आपको यहाँ पे हिंदी व्याकरण की क्लास देखने को मिला करेगी। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखिए हमारे पास अभी तक हम लोग पढ़ चुके हैं संज्ञा क्या होती है, सर्वनाम क्या होती है, उसके भेद पढ़ चुके हैं, उसके बाद क्रिया पढ़ चुके हैं, विशेषण पढ़ चुके हैं। अब यहाँ पे हम लोग लिंग पढ़ रहे हैं। अगर कोई भी टॉपिक पे अगर आप वीडियो नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक है, उसको आप जाके उसमें देख सकते हैं। एक एक करके सभी टॉपिक्स का वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे जेंडर समझते हैं कि जेंडर क्या होती है, इसके बारे में अच्छे से जानते हैं। देखिए हिंदी व्याकरण का यहाँ पे ये महत्वपूर्ण टॉपिक है लिंग, ठीक है। आइए जानते हैं आखिर ये लिंग होती क्या है, ठीक है। ये लिंग होती क्या है। संज्ञा के जिस रूप से किसी व्यक्ति, संज्ञा के रूप से जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं, ठीक है। संज्ञा के जिस रूप से व्यक्ति या वस्तु के पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध होता है, आपको बताए थे, आपको क्या बताए थे कि संज्ञा क्या होती है। संज्ञा क्या होती है सबको पता है ना। किसी कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसको संज्ञा नहीं पता हो, थोड़ा सा ध्यान दो, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दो, समझ जाओगे, ठीक है। संज्ञा, संज्ञा क्या कहते हैं, किसी, किसी व्यक्ति, ठीक है, किसी व्यक्ति, वस्तु, जाति, समूह, जगह के नाम को संज्ञा कहते हैं, ठीक है। किसी व्यक्ति, वस्तु, जाति, स्थान के नाम को संज्ञा कहते हैं। लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे जो है ना क्या बोला गया है, यहाँ पे बोला गया है कि संज्ञा के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के, ठीक है, किसी व्यक्ति या वस्तु के क्या यहाँ पे होगा, ये बोध होगा कि वो क्या है, वो यहाँ पे क्या है, वो यहाँ पे पुरुष है, जा यहाँ पे क्या है, व्यक्ति और वस्तु यहाँ पे क्या है, वो पुरुष है अथवा स्त्री है, इसका बोध होता है, उसे हम लोग लिंग कहते हैं। कोई भी राह चलता इंसान पूछे कि संज्ञा के, संज्ञा क्या होती है, सीधा सीधा उसके मुंह जवाब देना कि संज्ञा के जिस रूप से किसी व्यक्ति या वस्तु के पुरुष अथवा जाति, पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध होता है उसे जो है लिंग कहते हैं, ठीक है। अब आइए उदाहरण के रूप में समझिए, उदाहरण के रूप में थोड़ा सा इसको समझिए और अच्छे से पूरा क्लियर हो जाएगा। बेसिक से देखना है, आपको लग रहा होगा ये बहुत आसान है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है बहुत से लोग इसमें कंफ्यूज करते हैं और आंसर गलत कर लेते हैं एग्जाम में, ठीक है। आपसे पूछ देगा नदी कौन सा यहाँ पे लिंग है, तो उस समय आप कंफ्यूज करोगे। पूछेगा गंगा कौन सा लिंग है, या फिर पूछेगा आ, कोई किसी का नाम दे देगा कौन सा लिंग है, या पूछेगा ये कलम जो है कौन सा लिंग है। तो ऐसा सवाल आपके एग्जाम में आएगी और वो कैसे आप बनाओगे, उस समय कैसे आप याद करोगे, क्या करोगे, उसके बारे में भी हम आपको अभी आगे बताएंगे। देखिए उदाहरण देखिए लिंग में माता, पिता, यमुना, शेर, शेरनी, दादा, दादी, बकरा, बकरी, ये सब यहाँ पे क्या है, ये सब यहाँ पे लिंग का उदाहरण है, ठीक है, फीमेल और मेल जेंडर का उदाहरण है। व्याकरण के संदर्भ में लिंग से तात्पर्य भाषा के ऐसे प्रावधानों से है जो वाक्य में कर्ता के कर्ता के स्त्री पुरुष और निर्जीव होने के अनुसार जो है बदल जाते हैं। विश्व विश्व की लगभग एक चौथाई भाषाओं में किसी ना किसी प्रकार से लिंग व्यवस्था है ही। लगभग हर यहाँ पे बोल सकते हैं एक चौथाई भाषाओं में क्या है, लिंग की व्यवस्था है ही। आप जैसे जैसे अभी यहाँ पे हम लोग हैं ना, अभी बिहार में हम लोग हैं और या बिहार में है, कुछ लोग अलग अलग डिस्ट्रिक्ट में होंगे, अलग अलग स्टेट में होंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या चलता है, हम लोग कैसे बोलते हैं कि तुम क्या कर रहे हो, किसी लड़का को क्या बोलते हैं, तुम क्या कर रहे हो। लेकिन वहाँ पर कोई अगर मान लो कोई एक बंगाल में रहता है, ठीक है, बंगाल में कैसे बोलेगा, अगर वो थोड़ा बहुत टूटी फूटी अगर हिंदी बोलता है तो बंगाल का रहने वाला, तो वो बोलेगा किसी लड़का को कि तुम क्या करती हो, ठीक है। तो ऐसा <laughs> यहाँ पे मतलब थोड़ा बहुत जाओगे ना अलग अलग जगह पे तो लैंग्वेज आपको बहुत अलग अलग टाइप का मिलेगा। अपने लोग क्या बोलते हैं, तुम क्या कर रहे हो, ठीक है, लड़का है तो तुम क्या कर रहे हो, लेकिन वहां पे क्या बोला जाता है, लड़का को तुम क्या कर रही हो। ऐसे मतलब सब लोग नहीं बोलते हैं, लेकिन कुछ लोग, ज्यादातर लोग वहां पे ऐसे बोलते हैं। तो ठीक है, तो यहाँ पे ये हो गया लिंग, आपको समझ में आ गया कि संज्ञा के जिस रूप से व्यक्ति या वस्तु की पुरुष अथवा स्त्री जाति का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। आइए थोड़ा सा हम समझते हैं कि लिंग के बारे में, ठीक है। संस्कृत में कोई पूछेगा लिंग कितने प्रकार के होते हैं, सीधा मुंह उसके जवाब देना तीन प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसक लिंग। कितने, सीधा मुंह जवाब दो जल्दी से, पुरुष, स्त्री और नपुंसक, ठीक है, संस्कृत में। लेकिन क्या अभी हम लोग संस्कृत पढ़ रहे हैं? नहीं, एकदम साफ सुथरा शब्द में लिखा हुआ है कि हम लोग हिंदी व्याकरण पढ़ रहे हैं। तो हिंदी में कितने प्रकार के होते हैं? हिंदी में लिंग दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। कौन कौन से? पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। यहाँ पे दो प्रकार के हिंदी में लिंग होते हैं, क्लियर। तो कोई भी पूछेगा हिंदी में बताओ लिंग कितने प्रकार के होते हैं, कोई भी पूछेगा लिंग कितने प्रकार के होते हैं, सबसे पहले उससे पूछना कि हिंदी व्याकरण में या संस्कृत व्याकरण, संस्कृत में, ठीक है। तो आप वो सीधा बताएगा कि हिंदी व्याकरण में, तो सीधा बोलना दो प्रकार के होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। और पुल्लिंग और स्त्रीलिंग का परिभाषा हम लोग जान लेते हैं और उसको कैसे पहचानेंगे ये भी थोड़ा सा जान लेते हैं। तो यहाँ पे आपको क्या क्लियर मिला, यहाँ पे आपको जानने को मिला ये कि लिंग कितने प्रकार के होते हैं। लिंग के दो प्रकार होते हैं। सबसे पहला हमारे पास है पुल्लिंग, ठीक है, जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है, ठीक है, जिन शब्दों से पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग शब्द कहते हैं।
जिस शब्दों से पुल्लिंग जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। कोई भी पूछेगा पुल्लिंग किसको कहते हैं, सीधा जवाब देना, जिन शब्दों से पुल्लिंग जाति, पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं। जिससे पुरुष जाति का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे देखो पिता, भाई, लड़का, पेड़, शिव, हनुमान, बैल, ये सब क्या है, ये सब पुल्लिंग है, ठीक है। ये सब क्या है, पुल्लिंग है। अब यहाँ पे चलो पुल्लिंग की पहचान हम कैसे करेंगे, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम में अक्सर यही सवाल पूछे जाते हैं, इसी से क्वेश्चंस बनती है। और सबसे मेन यहाँ से आप गौर करिएगा, अच्छे से दिमाग लगा के पढ़िएगा और इसको समझने की पूरी कोशिश करिएगा, ठीक है। ये क्लियर तो आप समझिए आपके हर एक एग्जाम में चार पांच छह मार्क्स ऐसे करके क्लियर हो जाएगा। इससे बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आपके एग्जाम में रहती है, ठीक है। तो ये क्लियर। अब चलिए हम लोग फोकस करते हैं थोड़ा सा, आप लोग थोड़ा सा आप जो है ध्यान अच्छे से लगाइएगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करें, चलिए स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पुल्लिंग की पहचान आप कैसे करेंगे? कुछ संज्ञाएं हमेशा पुल्लिंग रहती है। सबसे पहला स्टार मार्क्स, ठीक है, सबसे पहला स्टार मार्क्स, कुछ संज्ञाएं जो होती है हमेशा पुल्लिंग ही होती है। जैसे कोई पूछेगा खटमल स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, बोलना खटमल ये तो हमेशा पुल्लिंग होता है, ठीक है। भेड़िया, खरगोश, चीता, मच्छर, पक्षी, ये सब क्या होता है, हमेशा पुल्लिंग रहता है। अब बोलोगे हमेशा पुल्लिंग और कभी ये स्त्रीलिंग, कुछ शब्द होता है कभी स्त्रीलिंग कभी पुल्लिंग होता है, हाँ होता है। जैसे यहाँ पे देखो, यहाँ पे हम आपको क्या बताए थे, व्याकरण के संदर्भ में लिंग से तात्पर्य भाषा के ऐसे प्रावधानों से है जो वाक्य में कर्ता के स्त्री, पुरुष और निर्जीव होने के अनुसार बदल जाते हैं, ठीक है। स्त्री है तो स्त्री के अकॉर्डिंग होगा, पुरुष है तो पुरुष के अकॉर्डिंग, निर्जीव है तो निर्जीव के अकॉर्डिंग, तो वहां पे बदलते रहेगा। लेकिन कुछ कुछ ऐसे भी शब्द हैं जिसको उस सबसे मतलब नहीं है, जिसको उस सबसे कोई मतलब नहीं है। ये तो बोलेगा कि भाई हम तो सीधा, हम तो सीधा बात करेंगे, सीधा मुंह बात बोलेंगे कि हम हमेशा भाई साहब हम हमेशा रहेंगे पुल्लिंग, ठीक है। जैसे यहाँ पे खटमल है, भेड़िया, भे, भेड़िया है, उसके बाद खरगोश है, चीता है, मच्छर है, पक्षी है, ये सब क्या है, ये सब हमेशा पुल्लिंग होगा, ठीक है। कोई भी पूछेगा मच्छर कौन सा जाति है, ठीक है, मच्छर जो है कौन सा लिंग है, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, ठीक है, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है, तो सीधा जवाब देना ये तो हमेशा पुल्लिंग होता है, ठीक है। अब चलो यहाँ पे याद हो गया ना कौन कौन सा हमेशा पुल्लिंग होता है, खटमल, भेड़िया, खरगोश, चीता, मच्छर, पक्षी, ठीक है। अब चलो यहाँ पे जानो पुल्लिंग की पहचान आप कैसे करोगे, ठीक है, पुल्लिंग की पहचान कैसे करोगे। तो देखो सबसे पहले यहाँ पे क्या है, समूहवाचक संज्ञा। जितने भी समूहवाचक संज्ञा होंगे वो पुल्लिंग होंगे। उसमें से कौन कौन से समूहवाचक संज्ञा में से कौन कौन से, देखो जैसे मंडल हो गया, समाज हो गया, दल हो गया, समूह हो गया, वर्ग हो गया, ये सब क्या है, ये सब पुल्लिंग हो जाएंगे। भारी और बेडौल वस्तुएं, ठीक है, भारी जो वस्तु होती है, ठीक है। जैसे यहाँ पे पहला तो एक, एक कोई भी पूछेगा समूहवाचक जो है लिंग ये सॉरी पूछेगा पुल्लिंग पुल्लिंग का कुछ उदाहरण दो, तो सीधा सीधा ये मन में सोचना कि एकदम आ, सर बताए हुए थे समूह में जितना भी चीज हो, ठीक है, समूहवाचक संज्ञा, तो वो पुल्लिंग में आएगी। जैसे आ, मतलब क्लास में वर्ग हो गया, ठीक है, समूह हो गया, दल हो गया, सभा हो गया, ये सारा चीज किस में आ जाएगा, पुल्लिंग में आ जाएगा। उसके बाद भारी और बेडौल वस्तुएं जैसे जूता, ठीक है, रस्सा, लोटा, पहाड़, ये सब भारी और बेडौल वस्तुएं हैं, तो ये सब आ जाएंगे पुल्लिंग में, ठीक है। और दिनों के नाम जो भी सोमवार है, मंगलवार है, बुधवार है, वीरवार है, शुक्रवार है, शनिवार है, रविवार है, तो ये सब जितने भी वार आप देख रहे हो ना, दिनों के नाम, ये सब चला जाएगा कहाँ पे, ये सब चला जाएगा पुल्लिंग में। तो क्लियर है, ये सब पुल्लिंग में चला जाएगा। महीनों के नाम जैसे फरवरी, मार्च, चैत, बैसाख आदि, ये सब क्या है, ये सब चला जाएगा कहाँ, पुल्लिंग में। लेकिन अपवाद भी है, जनवरी, मई और जुलाई ये स्त्रीलिंग में आती है, ठीक है, जनवरी, मई, जुलाई ये सब स्त्रीलिंग स्त्रीलिंग में आती है, तो ये याद रखिएगा। आपको याद क्या हो रखना है, समूहवाचक संज्ञा पुल्लिंग में चला जाएगा, भारी और बेडौल वस्तु समूहवाचक में चला जाएगा, दिनों का नाम समूहवाचक में, महीनों के नाम में भी आ, कुछ नाम जो है जाएगा पुल्लिंग में, कुछ नाम ये सब चला जाएगा स्त्रीलिंग में, जैसे जनवरी, मई, जुलाई, ये तीन महीना ऐसा है जो कि चला जाएगा कहाँ पे, स्त्रीलिंग में, याद रखिएगा ना। जनवरी, ठीक है, बहुत ठंडा, मई, ठीक है, मई इसमें बहुत ठंडा हो गया जनवरी, ठीक है, बहुत ठंडा जनवरी एकदम पूरा कपकपी वाला ठंडा होता है। और मई मतलब कौन सा, जो बहुत ज्यादा गर्मी महीना होता है उससे एक महीना पहले, ठीक है, आ, और जो मई ये ये जुलाई जो बहुत गर्मी वाला महीना होता है उससे एक महीना बाद, ठीक है। तो एक याद रखिएगा, एक जो बहुत ठंडा वाला महीना होता है जनवरी, वो हो गया, ठीक है। उसके बाद एक हो गया कौन सा, जो बहुत ज्यादा गर्मी होता है उससे एक महीना पहले और एक महीना बाद, ठीक है। तो मतलब जनवरी, मई और जुलाई स्त्रीलिंग, ठीक है, ये हो जाएगा जाएगा स्त्रीलिंग, और बाकी सब महीनों के नाम एकदम ये सब पुल्लिंग हो जाएगा, ठीक है। अब चलो आगे बढ़ो, पर्वतों के नाम जैसे हिमालय, सतपुरा, अल्पस, यूराल, कंचनजंगा, एवरेस्ट और फुजियामा, ये सब क्या है, ये सब पर्वतों के नाम एकदम पुल्लिंग में चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद देशों के नाम जैसे भारत, चीन, ईरान, अमेरिका, ये सब चल कहाँ चला जाएगा, पूरी पुल्लिंग में चला जाएगा, ठीक है। आ, तो ये सब कहाँ पे, पुल्लिंग में, तो याद रखिएगा ये सब समूहवाचक संज्ञा, भारी और बेडौल वस्तुएं, दिनों के नाम, महीनों के नाम, पर्वत के नाम, देशों के नाम, ये सब चला जाएगा किसमें, पुल्लिंग में, ठीक है, याद रहेगा। चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़ते हैं। नक्षत्रों वो ग्रहों के नाम, ये सब चला जाएगा पुल्लिंग में। अब देखो सूर्य हो गया, चंद्र हो गया, राहु हो गया, शनि हो गया, आकाश हो गया, बृहस्पति आ गया, बधु बुध आ गया, ठीक है, ये सब कहाँ चला जाएगा, नक्षत्र वो ग्रहों के नाम में, ये सब पुल्लिंग में चला जाएगा, ठीक है। लेकिन अब बात है एक, पृथ्वी जो है, पृथ्वी ये क्या है, स्त्रीलिंग है, पृथ्वी जो है स्त्रीलिंग है। कोई आपसे पूछेगा एग्जाम में, अक्सर ये सवाल पूछा जाता है, पृथ्वी क्या है, तो आपको तो याद रहेगा ग्रह और ये सब जो है ग्रह और नक्षत्र जितने भी होते हैं वो तो पुल्लिंग होते हैं, लेकिन एक अपवाद भी है कि पृथ्वी स्त्रीलिंग है, ठीक है, और बाकी सब ग्रह वगैरह जितने हैं वो सब पुल्लिंग में चला गया, ठीक है। अब देखो यहाँ पे धातुओं में देखो, धातु में जैसे सोना हो गया, तांबा हो गया, पीतल हो गया, लोहा हो गया, तो ये सब यहाँ पे कहाँ चला गया, सोना, तांबा, पीतल, लोहा, ये सब धातु के नाम जो होते हैं ना वो पुल्लिंग में चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे देखो वृक्षों फलों के नाम जो होते हैं तो अमरूद, केला, शीशम, पीपल, बरगद, अशोक, पता, पलास, आम, ये सब कहाँ चला जाएगा, वृक्ष और फलों के नाम जो है पुल्लिंग में चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखो अनाजों के नाम जितने होते हैं, गेहूं, बाजरा, चना, जौ आदि, ये सब कहाँ चला जाएगा, ये सब पुल्लिंग में चला जाएगा। अच्छा लग रहा है ना क्लास, अच्छा लग रहा है, कितना आसान बना के यहाँ पे दिया गया है, तो इसको आप अच्छे से पढ़िए, इसी तरीके से कोशिश करिए सब याद करने का, ठीक है। आ, आपको क्या क्या बताए हैं, आपको अभी तक हम क्या क्या बताए हैं, समूहवाचक संज्ञा, भारी और बेडौल वस्तुएं, ये सब चला जाएगा किसमें, पुल्लिंग में। दिनों के नाम एकदम पुल्लिंग में, आ, महीनों के नाम एकदम पुल्लिंग में, लेकिन अब बात है एक सबसे ठंडा महीना जनवरी, उसके बाद गर्मी से ए, बहुत ज्यादा गर्मी को किसमें होता है, जून में होता है, तो उससे एक महीना पहले यानी मई, और उससे एक बहुत गर्मी से एक महीना बाद मतलब जुलाई, ठीक है। तो ये तीन महीना आ जाता है स्त्रीलिंग में, और पर्वतों के नाम एकदम चला जाएगा किसमें, पुल्लिंग में, और देशों के नाम पुल्लिंग में चला जाएगा। इसी प्रकार से नक्षत्रों व ग्रहों के नाम जो है पुल्लिंग में, लेकिन अब बाद में है पृथ्वी, पृथ्वी स्त्रीलिंग है, ठीक है। धातुओं के नाम चला जाएगा पुल्लिंग में, वृक्षों व फलों के नाम पुल्लिंग में, और साथ ही साथ अनाजों के नाम जो है चला जाएगा पुल्लिंग में, लेकिन अपवाद है इसका, ठीक है। अनाजों के नाम जैसे गेहूं, बाजरा, चना, जौ, ये सब पुल्लिंग में गया, लेकिन मक्की, ज्वार, ठीक है, जो मक्का होता है, ज्वार होता है, अरहर होता है, या मूंग होता है, ये सब चला जाएगा स्त्रीलिंग में। तो अब बाद वाला आप याद रखिएगा, ठीक है। रत्नों के नाम जैसे देखो नीलम हो गया, पुखराज हो गया, मूंगा हो गया, माणिक्य हो गया, पन्ना हो गया, मोती हो गया, हीरा हो गया, ये सब ये सब ये सब मोती रत्नों के नाम जो है ना, ये सब पुल्लिंग में चला जाएगा, ठीक है। तो आप कंफ्यूज नहीं करना कि हीरा कौन सा है, तो हीरा एकदम पुल्लिंग में चला जाएगा, ठीक है। अब चलो आगे देखो, फूलों के नाम जो होते हैं जैसे गेंदा, मोतिया, कमल, गुलाब, ये सब कहाँ चला जाएगा, ये सब ये सब चला जाएगा पुल्लिंग में, ठीक है। उसके बाद देश और नगरों के नाम जो भी होंगे, दिल्ली, लंदन, चीन, रूस, भारत, ये सब कहाँ जाएगा, ये सब चला जाएगा पुल्लिंग में, ठीक है। द्रव्य पदार्थों के नाम जैसे शरबत, दही, दूध, पानी, तेल, कोयला, पेट्रोल, घी आदि, ये सब चला जाएगा पुल्लिंग में, लेकिन अपवाद है जैसे द्रव्य पदार्थ में जैसे चाय, कॉफी, लस्सी, चटनी, ये सब आते हैं, ये सब स्त्रीलिंग में चला जाएगा, ठीक है। जैसे मतलब चाय, ठीक है, चाय, कॉफी, लस्सी और चटनी, ये सब स्त्रीलिंग में चला जाएगा, तो याद रहेगा एकदम। शरबत, दूध, दही, आ, पानी, तेल, कोयला, पेट्रोल, घी, ये सब द्रव पदार्थ जितने भी थे पुल्लिंग में चला गया। उसके बाद देखो समय जो होता है जैसे घंटा, पल, क्षण, मिनट, सेकंड, ये सब कहाँ गया, ये सब अपना चला गया किसमें, पुल्लिंग में, ठीक है, ये सब पुल्लिंग में चला गया। उसके बाद देखो द्वीप जो है जितने भी, अंडमान निकोबार, जावा, उसके बाद क्यूबा, न्यू फाउंडलैंड, फाउंडलैंड आदि, ये सब कहाँ चला जाएगा, जितने भी द्वीप महाद्वीप ये सब जो देख रहे हो ना, ये सब चला जाएगा पुल्लिंग में, ठीक है, ये क्लियर। अब यहाँ पे देखो जैसे सागर हो गया, ठीक है, सागर हो गया, हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, अरब महासागर, ये सब चला जाएगा पुल्लिंग में। वर्त वर्णमाला का अक्षर जैसे क ख ग घ, ये सब जो है ये सब चला जाएगा किसमें, ये सब चला जाएगा पुल्लिंग में, ठीक है, सारे। और अपवाद में है हर्षई दुर्गई और री, ये स्त्रीलिंग में आ जाएगा, ठीक है, तो याद रखिएगा, हर्षई दुर्गई और री जो है ये चला जाएगा स्त्रीलिंग में। और शरीर के अंग जैसे हाथ, पैर, गला, अंगूठा, कान, सिर, मस्तक, मुंह, घुटना, हृदय, दांत आदि, ये सब पुल्लिंग में जाएगा। और साथ ही साथ जीभ, आंख, नाक, उंगलियां, ये जो है ये स्त्रीलिंग में चला जाएगा। क्या चीज, जीभ, आंख, नाक, उंगली, ये सब स्त्रीलिंग में। आंख इसमें से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आंख के बारे में पूछा जाएगा कि आंख कौन सा लिंग है, तो याद रखिएगा स्त्रीलिंग है, क्योंकि ये अब बाद में आती है। हालांकि शरीर के जितने भी अंग होते हैं सब पुरुष के नाम पे होती है, पुरुष पुरुष लिंग का होता है, ठीक है, पुल्लिंग का होता है, ठीक है। और लेकिन आंख और जीभ और नाक और उंगलियां ये सब जो है कहाँ जाती है, स्त्रीलिंग के लिए, ठीक है। उसके बाद देखो अकारांत संज्ञा जो भी होता है, गुस्सा, चश्मा, पैसा, छाता, ये सब कहाँ चला जाएगा, ये सब चला जाएगा एकदम पुल्लिंग में। उसके बाद देखो यहाँ पे स्त्रीलिंग पे आते हैं, ठीक है। पुल्लिंग के बारे में अपने लोग बहुत सारा चीज जान गए कि आखिर पुल्लिंग कौन कौन होता है, ठीक है। अब पुल्लिंग के को छोड़ के अब थोड़ा सा स्त्रीलिंग पे आते हैं कि आखिर स्त्रीलिंग में भी कौन कौन से हमें पढ़ना है और स्त्रीलिंग को कैसे याद रखेंगे कि कौन से शब्द स्त्रीलिंग है और कौन से शब्द पुल्लिंग है, ठीक है। पुल्लिंग के बारे में तो I hope आप लोग इतना जान गए होंगे कि अगर एग्जाम में कोई टाइप से क्वेश्चन पूछे घुमा फिरा के तो आप बना देंगे आराम से, ठीक है, बना देंगे ना। चलिए अब यहाँ पे देखो स्त्रीलिंग के बारे में जानते हैं। जिस शब्द से स्त्री जाति का बोध होता है, ठीक है, किससे स्त्री जाति का बोध होता है उसे क्या कहते हैं, स्त्रीलिंग कहते हैं, ठीक है, स्त्रीलिंग शब्द कहते हैं। जैसे माता, बहन, यमुना, गंगा, कुर्सी, छड़ी, नारी आदि, ठीक है। तो ये सारा चीज कहाँ चला जाएगा, ये सब चला जाएगा कहाँ पे, स्त्रीलिंग में, ठीक है। अब चलो कुछ संज्ञाएं हमेशा जो है स्त्रीलिंग रहती है, जैसे आपको बताए थे ना कुछ कुछ जो हमेशा पुल्लिंग रहती है, उसी प्रकार से कुछ कुछ जो है स्त्रीलिंग रहती है, ये सब लिख लीजिएगा। मक्खी, ठीक है, मक्खी, कोयल, कोयल, ठीक है, मछली, तितली, मैना, ये सब ये सब ये सब हमेशा स्त्रीलिंग में रहेगा, ठीक है, ये सब हमेशा स्त्रीलिंग में। मक्खी, कोयला, मछली, तितली, कोयल, मक्खी, कोयल, मछली और तितली और मैना, ये सब हमेशा स्त्रीलिंग में। अब स्त्रीलिंग की पहचान को थोड़ा सा जानिए। स्त्रीलिंग शब्दों के आ, के जो है अंतर्गत नक्षत्र, नदी, बोली, भाषा, तिथि, भोजन आदि के नाम आते हैं, ठीक है, आदि के नाम आते हैं। कुछ संज्ञाएं हमेशा स्त्रीलिंग रहती है, जैसे मक्खी, कोयल, मछली, तितली, मैना आदि, ये तो बता चुके हैं। अब देखिए समूहवाचक संज्ञा में सबसे पहले देखिए समूहवाचक संज्ञा, जैसे पुल्लिंग में भी बताए थे, ठीक है, पुल्लिंग में भी बताए थे और यहाँ पे भी बता रहे हैं समूहवाचक संज्ञा, ठीक है। तो याद रखिएगा उसमें क्या क्या था, समूहवाचक में क्या क्या था, तो ये भी थोड़ा सा देख लीजिए आप, ठीक है।
ये भी थोड़ा सा देख लीजिए। समूह के नाम जितने भी थे वो मंडल, समाज, दल, समूह, वर्ग आदि, ठीक है, ये सब हो गए। समूहवाचक जो भी है ये पुल्लिंग में चला गया। लेकिन समूहवाचक जो है यहाँ पे, ये जो आप समूहवाचक देख रहे हैं, इसके अलावा जो बचते हैं अभी फिलहाल जो है यहाँ पे देखिए, ये सब कुछ स्त्रीलिंग में भी आती है, जैसे भीड़, कमेटी, सेना और सभा, कक्षा आदि, ये सब, ये सब चला जाएगा कहाँ पे, स्त्रीलिंग में। उसके बाद प्राणीवाचक संज्ञा देखो, धाय, ठीक है, आ, संतान, सौतन, ये सब कहाँ चला जाएगा, ये सब चला जाएगा एकदम स्त्रीलिंग में। छोटी और सुंदर वस्तुएं के नाम, ठीक है, उसमें आप क्या पढ़े थे, उसमें आप क्या पढ़े थे, बड़ा और विशाल वस्तुएं जो भी रहता है, ठीक है, तो वो सब चला जाएगा पुल्लिंग में। लेकिन यहाँ पे छोटी और सुंदर जो वस्तुएं होती है, जूती, ठीक है, जूता तो चला गया था पुल्लिंग में, जूती, रस्सी, लुटी, लुटिया, पहाड़ी, ठीक है, पहाड़ जैसे चला गया था उसमें पुल्लिंग में, और पहाड़ी यहाँ पे आ गया स्त्रीलिंग में। अब चलो आगे बढ़ो, नक्षत्र यहाँ पे देखो, नक्षत्र में भी वहां पे बहुत सारा चीज देखे थे। यहाँ पे देखो अश्विनी, रेवती, मृग सिरा, चित्रा, भरणी और रोहिणी, ये सब चला जाएगा स्त्रीलिंग में, नाम से ही पता चलता है, ठीक है। उसके बाद देखो बोली में देखो मेवाती, ब्रज, खरी बोली और बुंदेली, ये सब चला जाएगा स्त्रीलिंग में। नदियों के नाम में देखो रावी, कावेरी, कृष्णा, यमुना, सतलुज, रावी, ब्यास और गोदावरी, गंगा, ये सब चला जाएगा कहाँ पे, एकदम स्त्रीलिंग में, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है नदियों के नाम थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसको थोड़ा सा अच्छे से देख लीजिएगा, ठीक है। भाषाओं वो लिपियों के नाम में देवनागरी, अंग्रेजी, हिंदी, अरबी, फारसी, जर्मन, बंगाली, ये सब कहाँ चला जाएगा, स्त्रीलिंग में। पुस्तकों के नाम में देखिए कुरान, रामायण, गीता, ठीक है, एकदम मस्त वाला जो पुस्तक है आ, गीता, रामायण, कुरान, ये सब, तो ये सब चला जाएगा अपना स्त्रीलिंग में, ठीक है। तिथियों के नाम जो होते हैं पूर्णिमा, अमावस्या, एकादशी, चतुर्दशी और प्रथमा, ये सब कहाँ चला जाएगा, ये सब चला जाएगा स्त्रीलिंग में, ठीक है। आगे देखो आहारों के नाम जैसे सब्जी, दाल, कचौरी, पूरी, रोटी आदि, ये सब कहाँ हो जाएगा, स्त्रीलिंग में। अब बाद में देखो हलवा, अचार, रायता, ये चला जाएगा पुल्लिंग में, ठीक है। हलवा, अचार, रायता, ये कहाँ चला जाएगा, पुल्लिंग में। तो कुल मिला के बात यहाँ पे ये होती है कि कौन सा स्त्रीलिंग है और कौन सा पुल्लिंग है, ठीक है। इसको थोड़ा सा आपको बेटर तरीके से ध्यान में रखना होगा। और यहाँ पे हम आपको जो बताए हैं, आप कोशिश करिएगा उसको कॉपी में नोट डाउन कर लेने का। तो आप जो है इस क्लास के बाद अभी कोशिश करिएगा उसको आप दोबारा से अच्छे से एक बार देखिए और एक बार अपने कॉपी में नोट डाउन करिए, ठीक है। अगर आप सही से नोट डाउन उसको करते हैं और उसको बार बार अगर देखेंगे तो निश्चित रूप से आपको वो याद हो ही जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। बहुत ही आसानी से सब कुछ लिखा हुआ था, अपवाद भी जो भी था वो भी लिखा गया था। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि लिंग के बारे में जितना चीज़ आपको पढ़ना था ऑलमोस्ट यहाँ पे सब कुछ क्लियर हो गया होगा और आप लोग को उम्मीदतन याद भी हो गई होगी हर एक चीज़, कहीं से कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर आपको यहाँ पे ये वीडियो पसंद आया हो, क्लास पसंद आया हो, तो इसको इस क्लास के नीचे कमेंट बॉक्स है, वहाँ जाके हमें बताइएगा कैसा लगा क्लास। और पीछे की क्लास अगर कोई भी आप नहीं देखें, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण क्रिया, तो आप जाके देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आराम से देखिए, क्योंकि ग्रामर आपका मजबूत होना बहुत जरूरी है। हर बोर्ड एग्जाम में या फिर कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ग्रामर से क्वेश्चंस रहती ही रहती है, और अगर इस सीरीज को आप पूरे अच्छे से फॉलो करते हैं तो आपको ग्रामर में अच्छा मार्क्स लाने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है। तो डेली इस समय पे हम क्लासेस लेते हैं, आप एकदम प्रेजेंट रहिएगा। और बाकी जो है अगर आप ऑनलाइन क्लास करना चाहते हैं क्लास 12 वगैरह के लिए तो आपको EducationBaba App डाउनलोड कर लेना चाहिए और अभी कर लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपको अपना बोर्ड एग्जाम के लिए प्रिपरेशन आप कर सकते हैं शुरुआत, ठीक है, स्टार्ट कर सकते हैं। कोई भी सब्जेक्ट हो, साइंस, कॉमर्स, आर्ट्स के स्टूडेंट आराम से जाइए, ऐप पर सारे सब्जेक्ट का कोर्सेस अवेलेबल है और अच्छे तरीके से सभी सब्जेक्ट में अलग-अलग टीचर्स पढ़ा रहे हैं। कोई भी जानकारी चाहिए कोर्स से संबंधित तो आप इस दो नंबर पे बात कर लीजिएगा, आपको हर एक जानकारी बता दी जाएगी कि आप कैसे कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, कैसे सारा चीज़ है, ठीक है। तो आज के इस क्लास में बस इतना ही। पसंद आई होगी अगर वीडियो तो इसको लाइक करिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि हमारी आपकी रोज मुलाकात डेली ऐसे ही बने रहे। चलिए, धन्यवाद।